ठंड का मौसम है और क्या होता है कि जब कभी अपनी कार को सर्दी के मौसम में हम बाहर लेकर जाते हैं तो पूरे कार के शीशे बंद करने पड़ते हैं, क्योंकि कार के शीशे अगर बंद नहीं करेंगे तो ठंडी हवा लगेगी, उससे सर्दी भी लग सकती है। तो गाइस क्या होता है कि जो हमारा कांच होता है, साइड वाले जो मिरर होते हैं, इन पर भाप यानी steam Jam जाती है तो उसको साफ़ करने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि ब्लोपर का यूज़ करते हैं, जो कि इस कंडीशन में होता है। अगर आपको सामने वाला शीशा कांच साफ़ करना है तो इस कंडीशन में होना चाहिए, एरो बने हैं। और यहाँ जो रेड पर है, इसको रेड पर होना चाहिए, इससे क्या है, गर्म हवा निकलती है। तो जो आगे का शीशा आपका यहाँ पर steam Jam जाती है, भाप जम जाती है, वो साफ़ होती जाती है। और गाइस क्या होता है कि जो साइड के mirror होते हैं, इनको साफ़ करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है कि यहाँ पर भी ब्लोपर लगा हुआ है या पंखा लगा हुआ है, गर्म हवा निकलेगी इससे तो आप अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं। तो यहाँ जो भाप जमेगी यहाँ पर, वो साफ़ होती जाएगी रहेगी आपकी। और गाइस उस तरफ़ भी आपको इसी पोजीशन में सेट करके रखना है कि इसको अपने हिसाब से आप मैनेज कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं। और यहाँ पर जो भाप जमेगी वो आपकी इस हवा के ज़रिए साफ़ होती जाएगी।